जय हिंद, मैं ललित खत्री। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 21 जून। वैसे तो योग दिवस एक ऐसा योग, एक ऐसा विषय है जो कि एक पौराणिक विषय है और लगभग 5000 वर्ष पुराना है।
Delhi World Public School, India number one emerging school, जहां है academics, sports and performing arts का बेहतरीन combination।
Admissions open from pre-nursery to 9th.
योग वर्तमान में समाज का अभिन्न अंग है और समाज के सभी लोगों से विशेष रूप से इसका जुड़ाव है। किस तरह से इसका जुड़ाव है और किस तरह से योग का एक विशेष महत्व है, इसी के बारे में हमारे साथ चर्चा करने के लिए आज मौजूद हैं योग शिक्षक खुशबू मंडावरिया जी।
आप सभी को छठे अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ। और मैं एक छोटी सी योग शिक्षक हूँ, जिसमें मैं आपको योग के ऊपर कुछ प्रकाश डालना चाहूँगी, आप जो पूछेंगे मुझसे।
मैम, योग क्योंकि हम लोग सब जानते हैं कि वर्तमान में अगर हम देखें तो समाज में हर तरफ युवा से लेके बुजुर्ग तक सभी योग के महत्व को समझ चुके हैं। अगर हम पहले देखते थे कि योग केवल एक आश्रमों में या सभागारों में ही करने वाला विषय होता है, अगर अब वर्तमान में योग घरों तक पहुंच चुका है, छतों तक पहुंच चुका है, लोग कमरों में बैठ के भी योग की क्रियाएं करते हैं। तो योग का ऐसा क्या महत्व है, क्या विशेष महत्व है जिसके कारण आज इतना प्रचलन, इतना महत्व इस योग का बढ़ चुका है?
योग का महत्व आज आज का जो जीवन है, आप देखो भाग दौड़ है, आ, लोग हर तरह की मानसिक परेशानियों, तनाव, बच्चे, स्टूडेंट्स, ऑफिस वर्क, हर एक इंसान को कोई ना कोई अपने जीवन में कहीं ना कहीं कभी ना कभी कोई तनाव होता ही है। आज के समय में सेवेंटी टू एट्टी परसेंट लोग तनाव से ग्रसित हैं। कईयों को इन सारी वजह, इन भाग दौड़ वाली ज़िंदगी से कई शारीरिक प्रॉब्लम्स भी हैं, कहीं मोटापा है, डायबिटीज़ है, अस्थमा है, इतना पॉल्यूशन है, उन सबको लेके देखते हुए योग काफ़ी महत्वपूर्ण है। अब हम अगर कोई छोटी सी भी प्रॉब्लम होती है तो हम डॉक्टर के पास जाके दवाई खाना ज़्यादा प्रेफर करते हैं, मगर एक योग ऐसी चीज़ है जो आप, जैसा कि आपने कहा कि घरों में, छतों में, जहाँ आपको समय मिले, जब आपको सुविधा हो, आप वहाँ योग कर सकते हो। अब छोटी-छोटी प्रॉब्लम है, अस्थमा है, अस्थमा के लिए अगर आप डेली योग, ब्रीदिंग एक्सरसाइज है, प्राणायाम है, ये अगर अपनी लाइफ में डेली करने लग जाते हैं तो आप काफ़ी हद तक उसे अपने आप को क्योर कर सकते हैं। यहाँ तक कि आज डॉक्टर्स भी आपको योग की सलाह देते हैं। डॉक्टर्स भी अस्थमा पेशेंट्स हैं या जैसे उनको कहते हैं कि जल नेति कीजिए, सूत्र नेति कीजिए। डायबिटिक पेशेंट है तो डायबिटिक पेशेंट्स को भी कहीं ना कहीं अपने जीवन में धीरे-धीरे, मतलब आप अपने लाइफ में अगर योग धीरे-धीरे, मैं ये नहीं कहती कि आप एकदम ही योग करके अपनी बीमारी को ठीक कर सकते हैं, मगर अगर आप शुरुआत करते हैं तो कहीं ना कहीं वो आपके जीवन में फ़ायदेमंद साबित होगा ही होगा।
तो योग को हम एक ऐसी पद्धति के रूप में देखें जो कि बीमारी होने से पहले की जाती है, या हम एक ऐसी पद्धति के रूप में देखें जो कि बीमारी होने के बाद एक दवा के रूप में की जाने वाली पद्धति है। ये एक ही सर्वांगीण विकास के लिए, एक सर्वांगीण अपने आप को पूरी तरह से स्वस्थ रखने के लिए की जाने वाली पद्धति, किस रूप में हमको देखना चाहिए योग?
नहीं, योग अपने आप को पूरी तरह से स्वस्थ रखने की पद्धति है। ना तो आप उसको बीमारी से पहले करें और ना बीमारी के बाद करें, क्योंकि एक दवाई होती है उसे आप बीमारी के बाद खाते हैं तो आप ठीक हो जाते हैं, पर योग में ऐसा नहीं है। योग में आपको शुरुआत से, स्टार्टिंग से, जैसे मैं ये चाहती हूँ कि आज जो छोटे बच्चे हैं अगर हम उन्हें शुरुआत से योग कराएं तो वो अपनी अर्ली लाइफ में भी जाके उसका फ़ायदा लेंगे। अब आप चाहते हैं कि मैंने, मुझे आज बीमारी हुई है और मैं योग करना शुरू करूँ, तो ये एक धीरे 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 वाला प्रोसीजर जो एकदम आपको ठीक नहीं करेगा। इसलिए आपको आपका सर्वांगीण विकास करना होगा। इससे आपको बीमारी तो ठीक होती होती है, इससे आप में एक आत्मविश्वास डेवलप होता है, आप में मानसिक स्टेबल आता है, बैलेंसिंग होती है, मतलब ये आपके शरीर के पूरा विकास करता है। एक बीमारी को छो, बीमारी ही नहीं, पूरा ऑल ओवर आपके शारीरिक विकास करता है। शारीरिक, मानसिक, आध्यात्मिक तीनों चीज़ों का ये अंदर आपके अंदर विकास करेगा।
मैम, क्या योग को एक अध्यात्म के साथ जोड़कर या किसी धर्म विशेष के साथ जोड़कर देखना सही है? क्योंकि हम लोग देखते हैं कि अगर हम सूर्य नमस्कार की एक यौगिक क्रिया को देखते हैं तो कई लोग उसको एक धर्म विशेष से जोड़ने की बात कहते हैं कि एक धर्म विशेष से संबंधित है, अध्यात्म से संबंधित है। उनमें कुछ ऐसे विशेष मंत्र भी होते हैं जिसको कि कुछ एक धर्म विशेष अध्यात्म से जोड़ा जाता है। इसके अलावा जब हम ओम की ध्वनि के अनुसार अपना जब ध्यान करते हैं तो उसको भी इस तरह से जोड़ा जाता है। तो क्या ये योग को धर्म से या इस तरह से जोड़ना सही है?
नहीं, योग को धर्म से नहीं जोड़ सकते आप, क्योंकि आपने जैसे कहा सूर्य नमस्कार, सूर्य नमस्कार बेसिक बारह आसनों का एक संग्रह होता है, जिसमें आसन होते हैं, मंत्र होता है, श्वास प्रश्वास की गति होती है, आपके चक्रास होते हैं, वो सारा है। पर आप इसे धर्म से इसलिए नहीं जोड़ सकते। आप जैसे कहते हैं कि ओम का उच्चारण, अगर सपोज करो कोई मुसलमान भाई है, जब उसे लगता है कि मैं ओम बोलता हूँ तो मेरे धर्म को प्रभावित करता है, तो आप उसकी जगह आमीन बोल लीजिए। ऐसा कोई ज़रूरी नहीं कि आप ओम को ही बोल के उसे शुरू किया जाए। धर्म से ना जोड़ के आप आध्यात्मिक से जोड़ सकते हैं, क्योंकि उसमें मंत्र आ, आ, मंत्र है, श्वास प्रश्वास है, आसन है, इन सब का मिलाप होता है। जब ये च, अच्छा, जब हम सूर्य नमस्कार करते तो हमारे कई बार अन, अन, इंटरनली चक्रास होते हैं, सेवन चक्रास, तो कहीं ना कहीं वो भी जागृत होते हैं। तो ये आध्यात्मिक विकास तो आपका करेगा, पर धर्म से जोड़ना आपके लिए इसको गलत है।
धर्म से जोड़ना ये सही नहीं है। तो जो इस तरह की लोग भ्रांतियाँ फैलाते हैं या इस तरह से इसको जोड़ के देखते हैं वो पूरी तरह से गलत है।
गलत है वो।
तो मैम, योग योग अगर वर्तमान में देखें तो एक बहुत अच्छे स्तर पर पहुंच चुका है। और तो मैम, परंतु वर्तमान में हम जैसे आपने खुद ने कहा कि आजकल तनाव बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है, लोगों को अलग अलग तरह की बीमारियां हैं। और वर्तमान में अगर हम देखें तो सबसे ज़्यादा जो लोग पीड़ित हैं वो तनाव, डिप्रेशन, अभी जैसे हम कुछ समय पहले देख ही रहे थे एक सुशांत सिंह का जो हमने उदाहरण देखा, और इसके अलावा एक हाइपरटेंशन, बीपी से भी लोग बहुत ज़्यादा पीड़ित हैं। तो आप कुछ ऐसे आसन के बारे में बताइए जिनसे कि हम तनाव को और बीपी जैसी समस्या को क्या ज़्यादातर लोगों को है तो इनको हम कंट्रोल कर सकते हैं या क्योर भी कर सकते हैं?
तनाव एक, जैसा कि अभी बताया कि भाग दौड़ वाली ज़िंदगी है, इन सब के अंदर तनाव होना वाजिब है और हर एक इंसान को तनाव है। ऐसा नहीं है कि पर्टिकुलर, पर तनाव वहाँ जाके डिप्रेशन की स्थिति में बनता है जब वो आपको इंटरनली काफ़ी इफ़ेक्ट करने लग जाता है। छोटा मोटा तनाव सबकी लाइफ के अंदर होता है। अब तनाव तने तनाव यो, योग से हम तनाव को ऐसे दूर कर सकते हैं कि योग के अंदर क्या हमारे आठ अंग होते हैं, यम, नियम, आसन, प्राणायाम, ध्यान। तो हम क्या इन आठ नियमों का अपने जीवन में धीरे धीरे पालन करें। पहले हम यम नियम का पालन करें, उसके बाद हम प्राणायाम का पालन करें, तो अंत में जाके हमारा ध्यान की स्थिति आती है। जब हम कंटिन्यू अपने आप को ध्यान के अंदर ले जाए, ध्यान एक ऐसा है कि हम रेगुलर आपकी स्थिति नहीं बनेगी मेडिटेशन, मगर जब आप इंटरनली आपका शरीर शरीर और मन दोनों का संबंध हो, अगर आपका शरीर स्वस्थ है तो नेचुरली आपका मन स्वस्थ होगा, और मन स्वस्थ होगा तो आपका तनाव काफ़ी हद तक कम हो जाएगा। अब आप तनाव को दूर करने के लिए मेडिटेशन कर सकते हैं, रेगुलर लाइफ में अपने धीरे धीरे प्राणायाम करिए। प्राणायाम के द्वारा आपके सांसों की जो सामंजस्य होगा वो नॉर्मल होगा। आप जब मैं मैं ये प्राणायाम करेंगे तो आपकी पैरासिम्पैथिक जो आपकी नर्वस सिस्टम होता है वो एक्टिवेट होता है, आपके इंटरनल हार्मोन्स बैलेंस होते हैं, तो वो सारी चीज़ें आपके तनाव को कम करने में काफ़ी इफ़ेक्ट करते हैं। अच्छा, अब आप हाइपरटेंशन हाइपरटेंशन भी इन्हीं चीज़ों से ले, अब तनाव होगा तो नेचुरली आपको हाइपरटेंशन होगा, और हाइपरटेंशन को कम करने के लिए यही आपको ब्रीदिंग एक्सरसाइज करनी पड़ेगी, प्राणायाम करने पड़ेंगे, हल्के फुल्के जो आसन्स होते हैं वो आपको करने पड़ेंगे, तो वो आपके जीवन के अंदर काफ़ी इफ़ेक्ट करेंगे।
कुछ ऐसे आसनों के बारे में बताना चाहेंगे जो कि लोगों को करने चाहिए हाइपरटेंशन से जो ग्रसित मरीज हैं उनको?
पहला तो आपको प्राणायाम ही करना चाहिए।
जी।
सबसे इम्पॉर्टेंट योग, लोग योग को जोड़ के देखते हैं आसन से।
जी।
आसन का मतलब है स्थिरम सुखम आसनम, मतलब आप जिस कंडीशन में जैसे बैठे हैं वो आपके लिए सुखपूर्वक स्थिति होनी चाहिए, वो आसन कहलाती है।
जी।
और हम आसन जब करते हैं, ये क्यों कर रहे हैं? क्योंकि हम प्राणायाम, हमें आगे की स्थिति को मेंटेन करें। आज जैसे मैं जिस कंडीशन में बैठी हूँ, अगर मैं यहाँ कंफर्टेबल नहीं हूँ तो मेरे लिए आगे योग के अंदर बढ़ना अनका ईजी नहीं रहेगा। तो इसलिए मुझे पहले अपने आप को आसन के अंदर परफेक्ट करना होगा, फिर हम प्राणायाम करेंगे। अब हाइपरटेंशन है तो हमें पहले प्राणायाम करना पड़ेगा, आसन करने पड़ेंगे। आसन के अंदर आप आ, सुखासन में बैठ सकते हैं, जो सुखासन मतलब आलती पालती लगा के उसमें आप आराम से बैठे तो वो भी एक आप, आपको हाइपरटेंशन के अंदर फ़ायदा देगा।
जी।
दूसरा जैसे आज एक कॉमन प्रॉब्लम है डायबिटीज़, डायबिटीज़ के अंदर भी, भी आपका आ, आसन का आप मंडूक आसन कर सकते हैं, पश्चिमोत्तानासन कर सकते हैं, अर्धमत्स्येंद्र आसन कर सकते हैं। क्या आप बीपी के लिए पूछ रहे हैं तो उन्हें कपालभाति प्राणायाम करना चाहिए, पर कपालभाति प्राणायाम उन्हें फोर्सफुली नहीं करना चाहिए, उन्हें बहुत स्लो स्लो करना चाहिए, लाइक दिस.
पर किसी भी चीज़ को करने से पहले उन्हें किसी योग प्रशिक्षक से सलाह ज़रूर लेनी चाहिए। कई बार होता है कि हम कहीं से देख के, सुन के, पढ़ के करने लग जाते हैं, तो वो चीज़ हमने देख तो ली पर हमें समझ में नहीं आती कि हमें बेसिकली करना क्या है। दूसरा प्राणायाम है अनुलोम विलोम। अनुलोम विलोम भी हर एक प्रॉब्लम में आपका सहायक है, चाहे किसी भी तरह की आपको बीमारी हो, उसे भी आपको राइट हैंड से पहले नासिका मुद्रा बनानी है, फिर राइट नॉस्ट्रिल क्लोज करनी है, फिर लेफ्ट से पहले पूरी ब्रीद आउट कर देनी है, फिर धीरे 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 आपको लेफ्ट से इनहेल करना है, लेफ्ट नॉस्ट्रिल क्लोज करनी है एंड राइट से एक्सहेल करना है, फिर राइट से आपको वापस इनहेल करना है, राइट क्लोज करनी है एंड लेफ्ट से एक्सहेल करना है। अब इसमें आपको क्या करना है कि जितना समय आप इनहेल करने में कर लेते हैं उससे डबल समय आपको एक्सहेलेशन में करना है। मतलब आपकी ब्रीदिंग प्रोसीजर बहुत स्लो होना चाहिए, ना आपको एकदम उसको तेज़ लेना है और ना ही छोड़ना है। दूसरा, अगर आसन की बात करें तो आप पश्चिमोत्तानासन कर सकते हैं, बालासन कर सकते हैं, अधोमुख श्वान आसन कर सकते हैं और शवासन कर सकते हैं। शवासन इज़ द बेस्ट, ताकि आपको वो पूरा रिलैक्स कर देता है। किसी भी चीज़ को करने के बाद आपको कम से कम पाँच से दस मिनट का शवासन ज़रूर करना चाहिए। यही चीज़ तनाव के अंदर है। तनाव में भी आपको प्राणायाम, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि प्राणायाम इज़ ए वेरी यूज़फुल, तो आपको वो करना ही करना चाहिए। उसके अलावा आपको ध्यान मेडिटेशन करना चाहिए, वो भी आपके तनाव में काफ़ी यूज़फुल होता है। और शवासन करना चाहिए आपको। उसके अलावा छोटे आसन करने चाहिए। आसन में भी आपको लाइट जो आसन होते हैं वो ज़रूर करने चाहिए आपकी, जिससे एकाग्र शक्ति बढ़े, तो वो आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद मैम। और इसके साथ मैं एक प्रश्न पूछना चाहूँगा आखिरी कि एक योग शिक्षक के रूप में योग दिवस पर आप लोगों को क्या संदेश देना चाहते हैं?
मैं योग दिवस पर लोगों को यही कहना चाहूँगी कि आप अपनी लाइफ के अंदर, डेली लाइफ के अंदर जितना हो सके आप उतना योग करें, ताकि अभी जिस तरह से हम कोविड नाइन्टीन से सभी पूरा देश ग्रसित है, पूरी दुनिया ग्रसित है, तो हम अपनी इम्यूनिटी पावर, रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने के लिए हमें योग करना चाहिए, ताकि आप, क्योंकि इसकी कोई अभी वैक्सीनेशन नहीं बनी है, तो आप धीरे-धीरे अपनी प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने के लिए योग करेंगे, प्राणायाम करेंगे, तो आपकी इंटरनल पावर बढ़ेगी, तो वही आपके लिए बेनिफिट होगी। तो मैं आप लोगों से ये कहूँगी कि आप अपने लाइफ के अंदर डेली योग करें, क्योंकि इसके लिए ना आपको पैसे की ज़रूरत है ना कहीं जगह की, जहाँ आपको जब जहाँ सुविधा मिले आप इसे अपनी लाइफ के अंदर डाल सकते हैं। कोशिश करना चाहिए, जैसे आजकल तो स्कूलों में भी अवेयरनेस हो गई है, तो आप अपने बच्चों को योग सिखाएं, तो वो भी आपके लिए फ़ायदेमंद, बच्चों के लिए आगे अपनी लाइफ में जाके फ़ायदेमंद होगा। तो मैं लोगों को इतना ही संदेश दूंगी कि आप अपनी लाइफ के अंदर योग ज़रूर अपनाएं।
धन्यवाद मैम। तो ये थे हमारे साथ योग शिक्षिका खुशबू मंडावरिया जी। अन्य खबरों के लिए भी देखते रहिए MTTV India. Cameraman Rajveer Singh के साथ।